हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Vinny और आप देख रहे हैं TheHopeStory. और आज के इस वीडियो में मैंने स्टाइल की है कुछ फेस्टिवल लुक्स जो आप स्टाइल कर सकते हैं राखी के लिए, तीज के लिए और आने वाले वेडिंग सीजन के लिए भी। आउटफिट्स की सारी डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी और वहां पर आपको एक व्हाट्सएप लिंक भी मिल जाएगा जिसके ऊपर क्लिक करके आप इन आउटफिट्स को परचेज कर सकते हैं। एक्सचेंज और रिटर्न काफ़ी ईजी है और कैश ऑन डिलीवरी का भी ऑप्शन अवेलेबल है। तो चलिए सीधा चलते हैं आपकी स्टाइल की जर्नी में आगे। तो फर्स्ट लुक है हमारी एक ग्लैम लुक जो कि मैंने क्रिएट की है ब्लैक एंड वाइट साड़ी से, और ये साड़ी है ब्रांड Chabra555 से और इसने मुझे कॉस्ट किया है 1049 रुपीज़। फैब्रिक इसका जॉर्जेट है और जो ब्लाउज़ का मटेरियल हमें मिलता है वो मिलता है आर्ट सिल्क। इसके साथ एक एम्ब्रॉयडर्ड ब्लाउज़ है जो दिया है Chabra555 ने और आप उसे इस तरीके से स्टिच करवा सकते हैं, वो आपकी काफ़ी साड़ीज़ के साथ चल जाता है। ब्लैक एंड वाइट की खास बात ये होती है कि जब भी आप उसे किसी सिंगल सॉलिड कलर के साथ पेयर अप करते हैं तो बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन जो है निकल कर आता है। पूरी साड़ी के ऊपर बॉर्डर बना हुआ है एम्ब्रॉयडरी से और एम्ब्रॉयडरी की भी जो क्वालिटी है काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। मैंने इसको स्टाइल किया है अपने रेड ब्लाउज के साथ और साथ में मैंने पहने हैं बिग राउंड स्टेटमेंट इयररिंग्स। और ऐसे इयररिंग्स के साथ ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि आप बालों में जूड़ा बनाएं जिससे कि आप फुल जस्टिस कर सकें ऐसे इयररिंग्स के डिज़ाइन के साथ। और साड़ी अपने आप में ही एक इतना ब्यूटीफुल इंडियन अटायर है कि आपको बहुत ज़्यादा एफर्ट करने की कोई भी ज़रूरत नहीं होती है साड़ी को स्टाइल करते वक्त। और जब भी आप क्रिएट करना चाहते हैं साड़ी से एक ग्लैमरस लुक तो हमेशा एक्सेसरीज़ का इस्तेमाल काफ़ी सिंपल रखिए। जितनी एक्सेसरीज़ कम होंगी आपकी साड़ी उतनी ज़्यादा ग्लैमरस लगेगी। लुक को मैंने कंप्लीट किया है ब्लैक क्लच और ब्लैक हाई हील्स के साथ और ये साड़ी उन लोगों के लिए बिल्कुल परफेक्ट परचेज है जो लोग हैवी साड़ीज़ पहनना पसंद नहीं करते। इस साड़ी का लुक जो है काफ़ी फॉर्मल है लेकिन वेट में ये साड़ी काफ़ी ज़्यादा हल्की है। तो अब चलिए बढ़ते हैं मेरी नेक्स्ट लुक की तरफ जो कि है एक मोनोक्रोमैटिक लुक। और मोनोक्रोमैटिक स्टाइलिंग उन लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी स्टाइलिंग है जो फेस्टिवल्स में टॉलर एंड स्लिमर लगने चाहते हैं। आप जब भी एक कलर को या उसके शेड्स को हेड टू टो स्टाइल करते हैं वो आपको हमेशा मदद करता है लंबा और पतला दिखने पर। इस लुक को मैंने ऑल रेड लुक भी बनाया है। यहाँ पर मैंने अपनी इस कुर्ती को पेयर अप किया है रेड स्कर्ट के साथ। इस कुर्ती ने मुझे कॉस्ट किया 749 रुपीज़।
जो कि इस प्राइस में बहुत ही रीजनेबल है। इस पूरी कुर्ती के ऊपर गोल्ड फॉइल का काम है जो कि इसे एक फॉर्मल लुक देता है। कपड़ा जो इसका है वो है कॉटन रेयॉन। बहुत ही कंफर्टेबल ये अनारकली कुर्ती है। स्लीव्स पर और कुर्ते के बॉटम पर फॉइल की ही प्रिंटिंग से बॉर्डर बनाया गया है और फॉइल की प्रिंटिंग की जो क्वालिटी है वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। ऐसे कुर्तों को हमेशा आपको हैंड वॉश करना चाहिए और जब भी आप इन्हें आयरन करें तो रिवर्स साइड से कीजिए। मैंने इस लुक को स्टाइल किया है स्कर्ट के साथ, लेकिन आप इसे पजामी या पैंट्स के साथ भी स्टाइल कर सकते हैं। ये अपने आप में ही काफ़ी फॉर्मल कुर्ती है। और लुक को और स्टाइलिश बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक गोल्डन बेल्ट भी ऐड की है। ये मेरी गोल्डन बेल्ट जो है बहुत ज़्यादा पुरानी हो चुकी है, यहाँ तक कि इसकी पॉलिश भी काफ़ी ख़राब हो गई है, इसलिए अब ये गोल्डन की जगह थोड़ी थोड़ी कॉपर भी नज़र आती है। लेकिन मुझे लगता है नेवर माइंड, ऐसी चीज़ें आपकी इन्वेस्टमेंट होती हैं। आप ऐसी बेल्ट्स को किसी भी कुर्ते के ऊपर अगर लगा देंगे तो वो आपको देता है एक डिफाइंड वेस्ट का इल्यूजन। मैंने लुक को कंप्लीट किया है अपने कुंदन के हैवी सेट के साथ और आप इसी तरीके से एक्सेसरीज का इस्तेमाल करके इस लुक को टोन अप और टोन डाउन कर सकते हैं। लुक को मैंने कंप्लीट किया है अपने वुडन बॉक्स क्लच, जिसे आपने मेरे पहले के Haul वीडियो में देखा है, और रेड हील्स के साथ। और नेक्स्ट लुक है हमारा एक बहुत ही सेफ एंड स्टाइलिश लुक। जो लोग भी बहुत ज़्यादा एक्सपेरिमेंट नहीं करना चाहते हैं अपने लुक्स के साथ, तो उनके लिए ये लुक बहुत ही अच्छा है। ये है ब्रांड ईशीन से और इसने मुझे कॉस्ट किया है थर्टीन फोर्टी नाइन रुपीज़। फैब्रिक जो इसका है वो है कॉटन सिल्क। फैब्रिक काफ़ी अच्छा यूज़ किया है ईशीन ने इस कुर्ता सेट के अंदर और इसमें आपको डबल एक्सल तक जो है साइजेस मिल जाएंगे। एम्ब्रॉयडरी है गले के ऊपर और एम्ब्रॉयडरी की भी जो क्वालिटी है काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। मशीन वर्क किया गया है मरून कलर के ऊपर सिल्वर कलर और रेड कलर के धागे से। डिटेलिंग पूरे सूट के ऊपर, पूरे कुर्ते के ऊपर काफ़ी अच्छी है, चाक पर, स्लीव्स पर और शरारे के बॉटम के ऊपर। और अगर आप ध्यान देंगे इस सूट के कट पर तो ये काफ़ी स्ट्रेट फिट कुर्ता है। तो जिन लोगों की भी बॉडी काफ़ी ज़्यादा कर्वी है और वो चाहते हैं एक स्ट्रेट लुक क्रिएट करना, उन लोगों के लिए एक परफेक्ट परचेज है ये कुर्ता सेट। और इस कुर्ता सेट की डिटेलिंग इसको बनाती है काफ़ी ज़्यादा फॉर्मल और परफेक्ट फेस्टिव वेयर के लिए। मैंने इस लुक को कंप्लीट किया है अपने बॉक्स क्लच के साथ और साथ में मैंने पहने हैं अपने गोल्ड स्टेटमेंट इयररिंग। आप चाहें तो लुक को और फॉर्मल बनाने के लिए इस लुक में ऐड कर सकते हैं बैंगल्स भी। वैसे तो इसका बोट नेक है, लेकिन अगर आप विदाउट दुपट्टा नहीं पहनते हैं कुर्ता सेट तो आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं एक क्रीम एंड सिल्वर कलर का नेट का दुपट्टा, वो भी इसके साथ बहुत ही खूबसूरत लगेगा। और जो अगला लुक है हमारा वो है सिंपल येट एलिगेंट।
और ये सिंगल कुर्ता है ब्रांड गुलमोहर से और इसने मुझे कॉस्ट किया है five ninety nine rupees. Pure cotton का ये जो कुर्ता है, आप इसे कुर्ता ड्रेस स्टाइल का लुक भी कह सकते हैं। इसके गले के ऊपर एक सिल्वर कलर के गोटे से डिटेलिंग की गई है और कहीं भी इस कुर्ते के ऊपर एम्ब्रॉयडरी नहीं है, क्योंकि जो इसकी प्रिंटिंग है वो बंधेज है और आजकल बंधेज बहुत ही ज़्यादा ट्रेंड में चल रहा है। ऐसे कलर्स ब्लू, ग्रीन बहुत ही ज़्यादा सूदिंग होते हैं, काफ़ी कूल टोन्स होते हैं, तो जिन लोगों की भी अंडरटोन कूल होती है उनके ऊपर ये कलर्स काफ़ी खिल कर आते हैं। मैंने इसको पेयर अप किया है अपने बिग स्टेटमेंट पर्ल के इयररिंग्स के साथ, जो कि मेरे आजकल करंट फेवरेट चल रहे हैं। मैंने इसके साथ पजामी पहनी है, लेकिन आप इसको पेयर अप कर सकते हैं किसी स्कर्ट और पैंट के साथ भी। लुक बहुत ही सिंपल है, लेकिन ये उन लुक्स में से है जो कभी भी आउट ऑफ स्टाइल नहीं होती है और हर एक बॉडी शेप के ऊपर जो है बहुत ही अच्छी लगती है। और ख़ासकर वो लोग जो बहुत ही कम ट्रेडिशनल या एथनिक वेयर पहनते हैं, तो उनके लिए ये काफ़ी परफेक्ट परचेज है इस प्राइस के ऊपर। और ये डील प्राइस है जो ब्रांड हमें अभी ऑफर कर रहा है इस फेस्टिवल सीजन में। और आउटफिट्स की सारी डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएंगी और मैं कमेंट बॉक्स में भी ज़रूर पिन कर दूंगी सारी डिटेल्स को। और हमारी जो नेक्स्ट लुक है वो है मेरी वन ऑफ द फेवरेट, जो कि है classic look with indigo sari. Sari का फैब्रिक है लिलन कॉटन और इसने मुझे कॉस्ट किया एट नाइन्टी नाइन रुपीज़। मैं काफ़ी ज़्यादा इम्प्रेस थी फैब्रिक को देखते हुए इस प्राइस के ऊपर। और साड़ी के साथ हमें ब्लाउज़ भी दिया गया है प्रिंटेड, लेकिन मैंने इसको प्रेफर किया अपने वाइट क्रॉप टॉप के साथ स्टाइल करना। इंडिगो साड़ी एक वार्डरोब एसेंशियल है और इस साड़ी को पहनकर मुझे इस बात का एहसास भी हुआ कि मैंने अभी तक अपने चैनल पर मस्ट हैव साड़ीज़ का जो है वीडियो नहीं किया है, लेकिन इंडिगो साड़ी को मैं ज़रूर इंक्लूड करूंगी मस्ट हैव साड़ीज़ में। आप फैब्रिक कोई सा भी ले सकते हैं, लेकिन एक इंडिगो साड़ी होना आपके वार्डरोब में बहुत ज़रूरी है, चाहे आप ट्रेडिशनल बहुत ज़्यादा पहनते हो या नहीं, क्योंकि इंडिगो कभी भी आउट ऑफ स्टाइल नहीं जाएगा। और इंडिगो एक ऐसा न्यूट्रल कलर होता है जो हर एक स्किन टोन, हर एक अंडरटोन के साथ अच्छा ही लगता है। तो ये काफ़ी एक सेफ स्टाइल है जो आप कैरी कर सकते हैं कहीं पर भी। एक्सेसरीज़ की मदद से आप इस साड़ी को काफ़ी फॉर्मल और कैजुअल लुक दे सकते हैं। मैंने इसको स्टाइलिश बनाने के लिए अपने वाइट क्रॉप टॉप का इस्तेमाल किया और मैंने इसको स्टाइल किया अपनी जंक ज्वेलरी के साथ। मैंने यहाँ पे स्टेटमेंट रिंग पहनी है, अपना एक जंक बैंगल पहना है और साथ में एक चोकर को कैरी किया है। आप किसी सॉलिड कलर के साथ भी इंडिगो साड़ी को स्टाइल कर सकते हैं। रेड, येलो और ग्रीन के साथ इंडिगो बहुत ही खूबसूरत लगता है।
इंडिगो प्रिंटिंग के साथ साथ ब्रांड ने ऐड किया है सिल्वर बॉर्डर पूरी साड़ी के साथ, जो कि इस साड़ी में वेट ऐड करता है और इस साड़ी को काफ़ी फॉर्मल लुक देता है। और मेरे एक्सप्रेशंस को देखकर आप समझ सकते हैं कि इस लुक को स्टाइल करने के बाद मैं कितनी ज़्यादा खुश हूँ। मुझे लगता है ये एक परफेक्ट क्लासिक स्टाइल है जिसे कैरी करते वक्त आपको कभी भी सोचना नहीं पड़ता। और अगर आप चाहते हैं कि मैं क्रिएट करूं कुछ आपके लिए कुछ और साड़ी लुक्स, तो ज़रूर मेंशन कर दीजिएगा कमेंट बॉक्स में, क्योंकि आपके कमेंट्स ही दिशा देते हैं मेरे चैनल को।
तो कैसी लगी आपको ये सारी लुक्स और कौन सी लुक आपकी फेवरेट है ज़रूर मेंशन कर दीजिएगा कमेंट बॉक्स में। इस चैनल के ऊपर मैंने चलाई है एक एप्रिसिएशन ड्राइव और उसका मतलब ये है कि जो भी लोग बहुत ही प्यारे प्यारे कमेंट्स लिखते हैं मैं उनको ज़रूर फीचर करूँगी अपनी यूट्यूब स्टोरीज़ में, तो कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और अगर आप मेरे साथ जुड़ना चाहते हैं Instagram पर भी तो मेरा आईडी है TheHopeStory ऑफिशियल और मैं बहुत ही जल्दी मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep going and keep growing.